हेलो जी, कैसे हैं आप सभी? तो आज यहाँ आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ मलाई से घी कैसे निकालते हैं परफेक्ट। जैसे बहुत लोगों को देखा होगा उनके मक्खन मलाई में स्मेल आने लग जाती है, कैसे स्टोर करना है, क्या करना है, सारी चीज़ें बताऊँगी, पूरे टिप्स एंड ट्रिक्स। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ देखिए, सबसे पहले मैंने क्या किया है, ये कटोरा है, इसमें सिर्फ आठ दिन की मलाई है, ठीक है। इसको स्टोर करके रखा है मैंने फ्रीज़र के अंदर। हमेशा मलाई को आप फ्रीज़र में स्टोर करिए, नीचे फ्रीज़ में नहीं। फ्रीज़र में स्टोर करने से बिल्कुल भी स्मेल नहीं आता। जब हमें यूज़ करना है तो उससे पहले क्या करेंगे, जैसे मैंने तो इसको रात को नीचे फ्रीज़र से नीचे फ्रिज में रख दिया। अब जैसे अगर आप इसे या तो सुबह मॉर्निंग में इसे निकाल दीजिए फ्रीज़र से बाहर और चार पाँच घंटे में सॉफ्ट हो जाएगी, बट चिल रहेगी, ये चीज़ ध्यान रखना। और यहाँ पे जो मैं पानी डाल रही हूँ वो नॉर्मल पानी है, कोई आ, मतलब चिल्ड वाटर नहीं है, ऐसा नहीं है। हाँ, बहुत ज़्यादा गर्मी है, अगर आपको ऐसा लग रहा है ना कि मक्खन एकदम थोड़ा सा मेल्टी रहता है, एकदम ऐसा नहीं बनेगा, मतलब नहीं बनता ना कि एकदम हाथ में आ जाए उस तरह का, तो यहाँ पे आप चिल्ड वाटर डाल दीजिएगा। अब इसे इस तरह का ब्लेंडर होता है, इससे चलाएंगे, घुमाते रहेंगे, तीन से चार मिनट में हमारा जो मक्खन है ना वो ईज़िली निकल के आ जाता है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा पानी मैंने और डाला और इसको कंटिन्यूस मैं चला रही हूँ। तो यहाँ थोड़ा सा स्पीड ज़्यादा दिख रहा होगा, थोड़ा सा स्पीड तेज़ किया, अदरवाइज़ थोड़ा सा स्लो उसमें कर रही हूँ तो तीन से चार मिनट में आराम से निकल जाता है। इवन ज़रूरी नहीं है जिनके पास हैंड बीटर इस तरह से हो, हाथ से भी निकाल दें, क्योंकि भाई हमने बहुत मक्खन निकाला है हाथ से, जो क्रीम होती है उसका, तो हाथ से भी, ये तो बहुत कम क्वांटिटी में बहुत बड़े बड़े बर्तनों में निकाला है, है ना। तो बस इसे लगातार चला रहे हैं। अब ये देखिए काफ़ी हद तक है ना हमारा जो मक्खन आपको दिख रहा होगा ना सेपरेट इसमें दिख रहा है, ये देखिए इस तरह से। और थोड़ा सा चिल्ड वाटर अगर और डाल देती तो, तो बिल्कुल अच्छे से आपको दिखता, बट ज़रूरत नहीं है, मुझे इतना सफिशिएंट लगा। ये देखिए अलग हो गया, मिल्क मिल्क जो है ना वो अलग हो गया। थोड़ा सा पानी और डाल के इसे चला रही हूँ ताकि अच्छे से मैं इसको निकाल पाऊँ। तो बस ये हमारा मक्खन बन के तैयार है। जैसे अक्सर मैं क्या करती हूँ, थोड़ा सा इसमें से निकाल लेती हूँ, जब चपातियाँ बनाते हैं ना दो तीन दिन के लिए सिर्फ इतना, तो इससे घी की जगह मैं इस पर लगाती हूँ तो बहुत अच्छा लगता है। इवन ब्रेड के ऊपर भी बहुत अच्छा लगता है। तो अब दूसरी कढ़ाई ले ली है, उसके अंदर मैं क्या करूँगी, इसको इस तरह से निकाल के कढ़ाई में डालती जाऊँगी और बस फिर जो मिल्क बचेगा उससे हम पनीर बनाएंगे और ये मक्खन है इसको गर्म करके हम घी बनाएंगे। तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है मलाई से परफेक्ट मक्खन निकालना। जैसे होता क्या है, आ, हमारी मम्मी वगैरह तो क्या करती थी, इस मक्खन जो मलाई थी इसको थोड़ा गर्म करके इसमें जैसे हम दही में जामन देते हैं, फिर जामन दे के जमाती थी, जमाती हैं, बट सिंपल थोड़ा सा ही है, तो मैं तो सिर्फ इस तरह से नॉर्मल ही बना रही हूँ, ठीक है। तो बस ये देखिए पूरे को इस तरह से मैं अपनी कढ़ाई में ले लूँगी और इसे अच्छे से प्रेस करेंगे, जो भी हमारा ये वो फिर छाछ बन जाती थी, उससे हम पनीर नहीं बना पाते थे, जामुन जिसमें लग जाता था वो छाछ बन जाती थी। तो बस इसको मैं है ना अपनी जो भगोनी है ना इसके अंदर निकाल लूँगी, ताकि है ना, क्योंकि फिर इसको जब गर्म करते हैं ना तो फिर घी बनने में थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि फिर ये जलेगा। तो जितना भी हो सकता है कोशिश करें कि पूरा जो हमारा ये मिल्क है वो अपने बर्तन में ले लीजिए। ये देखिए, अब क्या करेंगे कि एक में तो बना रहे, एक गैस पे रख रही हूँ मैं हमारी, मेरी कढ़ाई, उसमें बनेगा हमारा ये घी और दूसरे में इसको गर्म करके इससे हम बनाएँगे पनीर। तो मैं एक बार के लिए बस गैस की फ्लेम को थोड़ी देर के लिए तेज़ रखूँगी, बाकी फिर मैं लो फ्लेम पे इसे चलाती हूँ मक्खन घी बनाऊँगी, क्योंकि फिर क्या होगा वो भगोनी से बाहर कढ़ाई से बाहर निकलने लगता है। तो देखिए इस तरह से इसमें झाग आते हैं तो फिर ये मतलब कहने का मतलब ये है कि ये फिर बाहर निकलता है। तो थोड़ा सा इस, जब ऐसा होने लगे तो गैस की फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा और लो टू मीडियम और लगातार इसे चलाते रहिएगा। और यहाँ पे अब क्या करेंगे, यहाँ पे मेरा ये जो दूध था ये गर्म हो गया अच्छे से, इसको थोड़ा सा उबाल लेके गैस को बंद कर दिया। हल्का सा ठंडा हुआ, उसके बाद मैंने क्या किया आ, इसमें जो इसका जैसे हम पनीर बनाते हैं ना सेम, थोड़ा सा मैंने पानी में नींबू का रस डाला और इसे इस तरह से चला, थोड़ी देर चलाते रहूँगी। चलाते चलाते क्या होगा, इसका जो पनीर है ना वो सेपरेट हो जाएगा और पानी इसका अलग रह जाएगा। तो बस ये देखिए पानी इसका अलग हो गया और थोड़ा सा गर्म है अभी ये, है ना। अब इसको क्या करेंगे, हम छन्नी लेंगे और इसके ऊपर डाल देंगे। इसके जो पराठे बनाएँगे ना हम, बहुत टेस्टी मतलब सॉफ्ट एकदम पराठे बनते हैं। तो उतना अच्छा पनीर जैसा नहीं निकला बट काफ़ी अच्छा है। मतलब इसके जो पराठे बनाते हैं ना तो बहुत बढ़िया इसके पराठे बनते हैं। ठीक, क्योंकि वो मिल्क के ऊपर रहता है कि कितना हमारा मिल्क बचा है, उस हिसाब से फिर पनीर बनता है इस चीज़ का। तो ये देखिए तो हमारा ये पनीर है। अब इसको चाहो आप दबा के क्यूब्स में कट कर लो, बट मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूँगी और इससे पराठे बना लेंगे। तो ये देखिए अब इसको, ये हमारा चल रहा है, मैं इसको लगातार चला रही हूँ। काफ़ी ये देखिए इस तरह का हो जाता है ये। जब इससे घी बनता है ना तो ये थोड़े से झाग कम होने लगते हैं। इसको बस चलाते ही रहिएगा बीच बीच में, नहीं तो क्या होगा नीचे से घी लगने लगता है। तो अब देखिए थोड़ा बहुत हल्का सा तो फिर भी लग ही गया। और भारी तले की कढ़ाई लीजिएगा जो भी ले रहे हो। अब ये देखिए का अच्छा हमारा घी बन के तैयार हो गया। इवन जो इसका दाना है ना उसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा।